हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम सुमित है और आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो सीरीज़ लेके आया हूँ। इस वीडियो सीरीज़ में हम भारतीय इतिहास के वे सभी क्वेश्चन करने वाले हैं जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन बार बार वेरियस एग्जाम्स के अंदर पूछ चुका है। और इस वीडियो के अंदर हम सभी क्वेश्चन पेपर्स को एक साथ इकट्ठा करके ला रहे हैं और आपको सभी क्वेश्चन अलग अलग दिख जाएँगे और कौन से क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं वो आपको अलग से दिख जाएँगे। ओके, चलो अब हम क्वेश्चन करते हैं। हमारे पहले क्वेश्चन होंगे वो डेप्यूटी रेंजर के पेपर से पूछे गए जो एडवर्टाइजमेंट नंबर बारह स्लैश दो हज़ार पंद्रह है। इसमें हमारा पहला प्रश्न है, पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई? पानीपत की पहली लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में लड़ी गई थी। पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, जिसमें बाबर की विजय हुई थी और इसी के साथ भारत में मुगल वंश की स्थापना हुई थी और लोधी वंश का अंत या दिल्ली सल्तनत का अंत। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाणभट्ट किस राजा के दरबार में कवि थे? बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबार में कवि थे और बाणभट्ट की रचनाएँ थी कादम्बरी और हर्षचरित्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इब्राहिम लोदी की कब्र कहाँ है? इब्राहिम लोदी की कब्र पानीपत में स्थित है। पानीपत का प्रथम युद्ध हारने के बाद उसकी कब्र पानीपत में ही बना दी गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को हुआ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीन इलाही परमेश्वर के धर्म को स्थापना किसने की थी? दीन इलाही परमेश्वर धर्म की स्थापना अकबर ने की थी और इसका पहला अनुयायी और एकमात्र हिंदू अनुयायी बीरबल था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? 1526 ईस्वी में पानीपत की पहली लड़ाई बाबर व इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ी गई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा हर्षवर्धन के पिता कौन थे? राजा हर्षवर्धन के पिता प्रभाकर वर्धन थे और इनका राजवंश कौन सा था? इनका राजवंश था पुष्यभूति राजवंश। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य कब बना? हरियाणा राज्य एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को बना और ये पंजाब से अलग होकर बना था। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, हरियाणा सॉरी राजा हर्षवर्धन की राजधानी क्या थी? राजा हर्षवर्धन की राजधानी थानेसर थी और जब स्टार्टिंग में थानेसर थी और बाद में राजधानी को कन्नौज शिफ्ट कर दिया गया। अगर हमारे क्वेश्चन के अंदर थानेसर हो तो हम थानेसर लगाएँगे, अन्यथा हम कन्नौज भी लगा सकते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र की रचना किस किसने की थी? अर्थशास्त्र की रचना चाणक्य ने की थी। जो अर्थशास्त्र की रचना थी इसमें अर्थशास्त्र इकोनॉमी की न होकर बल्कि इसमें जो राजशास्त्र है उसकी व्याख्या की हुई है कि राजा कैसे अपना राजपाट चलाएगा, उसके क्या धर्म है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की लड़ाई कब लड़ी गई? पानीपत की लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ी गई। सॉरी, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई? पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ी गई। पानीपत की दूसरी लड़ाई में किस किस ने पार्टिसिपेट किया था? एक एक साइड अकबर था और दूसरी साइड हेमू हेमचंद्र विक्रमादित्य विक्रमादित्य थे। और इसमें अकबर एक उस समय बच्चा ही था और अकबर की तरफ से बैरम खान ने अकबर की सेना का नेतृत्व किया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा पुलकेशी द्वितीय जिसने जिसने हर्षवर्धन को हराया था वो किस राजवंश से थे? राजा पुलकेशी द्वितीय जिसने हर्षवर्धन को हराया था वो चालुक्य वंश से संबंधित थे और ये चालुक्य वंश भारत के दक्षिण राज्यों में स्थित था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षचरित्र किसने लिखी थी? हर्षचरित्र बाणभट्ट ने लिखी थी और बाणभट्ट हर्ष का दरबारी कवि था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडवर्टाइजमेंट छः दो हज़ार सोलह और इंस्पेक्टर एग्रीकल्चर इंस्पेक्टर से पूछे गए प्रश्न है ये। इनमें क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच में लड़ी गई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर व हेमचंद्र के बीच में लड़ी गई थी और अकबर की सेना का नेतृत्व बैरम खान ने किया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम वंश के शासक रजिया सुल्ताना का मकबरा कहाँ पर है? गुलाम वंश के शासक रजिया सुल्ताना का मकबरा कैथल में है और यहीं पर इनके पति अल्तुनिया का मकबरा भी कैथल में स्थित है, यानी कि इसी कब्र के पास। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त डैश को शुरू हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन 8 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डैश ने ब्रह्म समाज एक सामाजिक धार्मिक सुधारक आंदोलन का सूत्रधार है। भारत में राजा राम मोहन राय व उन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और एक सामाजिक धार्मिक सुधारक आंदोलन के सूत्रधार है। इन्होंने ही अठारह सौ उनतीस में जो सती प्रथा एक्ट लागू हुआ था, जिसमें सती प्रथा को बैन कर दिया गया था, उसमें राजा राम मोहन का एक बहुत बड़ा योगदान है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की लड़ाई कब लड़ी गई? पानीपत की लड़ाई पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ी गई थी और ये पानीपत की दूसरी लड़ाई है। ये क्वेश्चन दोबारा पूछा जा चुका है, ये कुछ मिसप्रिंटिंग है यहाँ पे। पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? <clears throat> पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ इकसठ में लड़ी गई थी, जो अकबर और हेमू के बीच में हुई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिपाही विद्रोह किस वर्ष हुआ था? भारत में सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। वैसे तो ये क्वेश्चन वैसे भारत में सिपाही विद्रोह बहुत हुए थे, लेकिन क्वेश्चन के अनुसार इसमें अठारह सौ सत्तावन आंसर था जो फिट था, और अठारह सौ सत्तावन का एक बहुत बड़ा विद्रोह था जो सिपाही विद्रोह ही था। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा पृथ्वीराज किस राजवंश से था? राजा पृथ्वीराज चौहान राजवंश से थे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शहर राजा हर्षवर्धन की राजधानी था?
राजा हर्षवर्धन की राजधानी थानेसर था, जो कुरुक्षेत्र का पुराना नाम था। उसके बाद और आज थानेसर कुरुक्षेत्र ज़िले के अंदर ही पड़ता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध पानीपत की लड़ाई कहाँ लड़ी गई? और ये क्वेश्चन बिल्कुल एग्जैक्ट लिखा हुआ है, इसमें कोई गलती भी नहीं है। प्रसिद्ध पानीपत की लड़ाई पानीपत के अंदर लड़ी गई थी, क्योंकि एक सिली क्वेश्चन है और आप सबको पता है कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कभी भी कुछ भी पूछ सकता है। और इसी के साथ हम अगले क्वेश्चन में चलते हैं। पानीपत की तीसरी लड़ाई मराठा व डैश के बीच में लड़ी गई थी। पानीपत की तीसरी लड़ाई अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच में लड़ी गई थी। और इसी के साथ आप देख सकते हैं कि जो जो भी पानीपत की लड़ाई है उसके साथ S S C Haryana staff selection commission है, उसका काफ़ी ऑब्सेशन है या इससे काफ़ी प्यार कर चुका है पानीपत की लड़ाई से, और हर्षवर्धन से कि बार बार क्वेश्चन पूछ रहा है इनके ऊपर, ठीक है। और इसमें अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी इस लड़ाई में और मराठा की हार हुई थी, और इसी के साथ मराठा एम्पायर भी खत्म होता चला गया था बाद के अंदर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी जो पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध था, प्रसिद्ध स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी था लाला लाजपत राय, जो पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध था। और लाला लाजपत राय कहाँ से थे? लाला लाजपत राय का जन्म हिसार के अंदर हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the story of my experiment with truth किसने लिखी? The story of my experiment with truth autobiography है महात्मा गांधी की, और ऑटोग्राफी हमेशा राइटर होता है उसी अपने बारे में लिखता है, और यानी कि इन्होंने लिखी थी महात्मा गांधी ने ही। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ेगी? पानीपत की दूसरी लड़ाई पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ी गई थी। ये फिर से पानीपत का क्वेश्चन पूछ लिया। और आपको पता है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर और हेमू के बीच में हुई थी, इसमें अकबर की विजय हुई थी। कहते हैं कि यहाँ पे हेमू हेमचंद्र जीतते जीतते हार गया था कि उसकी आँख में तीर लगा और वो घोड़े से गिर गया और उसकी सेना भाग खड़ी हुई और हारती हुई अकबर की सेना जीत गई। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रत्नावली किसने लिखी थी? रत्नावली हर्षवर्धन ने लिखी थी। हर्षवर्धन एक राजा था और उसके साथ एक साहित्यकार और नाटकीय तीन तीन नाटक लिए थे, जिनमें थे रत्नावली, नागानंद और प्रियदर्शिका। ओके, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के समय रेवाड़ी का शासक कौन था? अकबर के समय रेवाड़ी का शासक हेमचंद्र था, जिन्होंने पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर के साथ लड़ी थी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल राजवंश का अंतिम शासक कौन था? मुगल राजवंश का अंतिम शासक बहादुर शाह सेकंड था, जो अठारह सौ सत्तावन के बाद मुगल राजवंश का अंत भी हो चुका था। और बहादुर शाह सेकंड ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उसमें भाग लिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इब्राहिम लोदी का मकबरा कहाँ पर है? इब्राहिम लोदी का मकबरा पानीपत में है।
उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब क्वेश्चन करेंगे हम एडवर्टाइजमेंट नंबर छः स्लैश दो हज़ार सोलह जो ट्रेसर के एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, उनमें हमारा पहला क्वेश्चन है, वह मिलिट्री कमांडर था, डैश वह मिलिट्री कमांडर था जिसने अप्रैल 1919 में जलियांवाला बाग नरसंहार किया। जनरल रेजिनाल्ड डायर ने वह मिलिट्री कमांडर था जिनने तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग का बाग में नरसंहार किया था और इस, इनकी काफ़ी निंदा हुई थी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इसको उधम सिंह ने ब्रिटेन में जाकर इनके गोली चलाकर इनकी हत्या भी कर दी थी उधम सिंह ने। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक सातब किस लिपि में लिखा गया है? सॉरी, अशोक स्तंभ, ये सातम नहीं, ये स्तंभ आएगा यहाँ पे। अशोक स्तंभ किस लिपि में लिखा गया? अशोक स्तंभ ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। ओके, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाणभट्ट की बायो बाणभट्ट ने डैश की बायोग्राफी लिखी थी। बाणभट्ट ने हर्षवर्धन की बायोग्राफी लिखी थी जिसका नाम था हर्षचरित्र। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब हम एडवर्टाइज नंबर छः स्लैश दो हज़ार सोलह क्वेश्चन करेंगे जो इंडस्ट्रियल एक्सटेंशन ऑफिसर में पूछे गए हैं। इनमें हमारा पहला क्वेश्चन है, सम्राट अशोक किसके पुत्र थे? सम्राट अशोक राजा बिंदुसार के पुत्र थे। और राजा बिंदुसार किसके पुत्र थे? राजा बिंदुसार थे चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे और इन्हीं के समय चाणक्य हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मेरठ में शुरू हुआ था। ओके, उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय किस आंदोलन में हिसार से सक्रिय रूप शामिल हुआ? लाला लाजपत राय हिसार से स्वदेशी आंदोलन में सक्रिय रूप से पार्टिसिपेट किया था उन्होंने। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीरिया के सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मेगास्थनीज डैश के दरबार में आया था। सीरिया सीरिया का सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था और ये मौर्य वंश जो 325 ईस्वा पूर्व एग्जिस्ट करता था। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी को कन्नौज राजधानी को कन्नौज में बसाया, जबकि डैश राजधानी स्थापित की थी। उनकी राजधानी पहले थानेसर थी जो उन्होंने उसके बाद कन्नौज में बसा लिया था राजा हर्षवर्धन ने। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराई की दूसरी लड़ाई किसने जीती थी? तराई की दूसरी लड़ाई मोहम्मद गोरी ने जीती थी जो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुई थी। उसी के साथ तराई की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी जिसमें पृथ्वीराज की जीत हो गई थी। और तराई की दूसरी लड़ाई में पृथ्वीराज और मोहम्मद की फिर से लड़ाई होगी जिसमें मोहम्मद गोरी जीत गया और पृथ्वीराज हार गया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश मुगल सम्राट अकबर द्वारा स्थापित विजय शहर है।
फतेह फतेहपुर सीकरी शहर है जो मुगल सम्राट अकबर द्वारा स्थापित किया गया है और इसका नाम विजय शहर भी है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल वंश का अंतिम शासक था। मुगल वंश का अंतिम शासक बहादुर शाह सेकंड था, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में पार्टिसिपेट लिया था। उसके बाद मुगल वंश का अंत हो गया था पूरी तरह। अब हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 9 मई 1907 को किसे बर्मा निर्वासित कर दिया गया था, जिसके, जिससे कांग्रेस पार्टी की गतिविधियों को एक बहुत बड़ा झटका लगा। लाला लाजपत राय को 9 मई 1907 को बर्मा की जेल में भेज दिया गया था। यहाँ से इन्हें, इनको देश निकाला दे दिया गया था, लेकिन इसके बाद काफ़ी बड़ा आंदोलन हुआ और फिर इनको जल्दी वापस भी लाना पड़ा ब्रिटिश गवर्नमेंट को। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। खिलजी वंश का पहला शासक कौन था? खिलजी वंश का पहला शासक अलाउद्दीन फिरोज खिलजी था। ये सभी क्वेश्चन वही हैं जो वेरियस एस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ना इनमें से कोई फेरबदल किया गया है, बिल्कुल एग्जैक्ट क्वेश्चन ये अपडेट किए हैं हमने। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जलियांवाला कांड के दिन त्यौहार डैश, जलियांवाला कांड डैश त्यौहार मनाने के लिए इकट्ठा हुए थे लोग। इसमें कुछ टाइपिंग एरर है और इसका आंसर है बैसाखी। जलियांवाला कांड बैसाखी त्यौहार मनाने के लिए इकट्ठा हुए थे जब वो कांड हुआ और जनरल डायर ने इनके ऊपर गोलियाँ चलाई थी। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन की पहली लड़ाई कौन हारा था? तराइन की पहली लड़ाई मोहम्मद गोरी हारा था, जिसमें पृथ्वीराज की विजय हुई थी और तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुई थी। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। डैश अठारह सौ सत्तावन में भारत की आज़ादी के लिए संघर्ष के दौरान महत्वपूर्ण घटना थी। आज़ादी की पहली लड़ाई अठारह सौ की क्रांति में आज़ादी की आज़ादी के लिए संघर्ष के दौरान हुई महत्वपूर्ण घटना थी। अब ये क्वेश्चन देखो कि जैसे किसी हेडलाइन में से उठा के डाल दिया गया हुआ जैसे ने कुछ भी डाल देते हैं जैसे कुछ तो देखो यार वो क्या डाल रहे हो पेपर में। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाला लाजपत राय को लोग प्यार से पंजाब केसरी कहते थे, ये उनकी उपाधि थी। लाला लाजपत राय को लोग प्यार से केसरी, पंजाब केसरी कहते थे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम फील्ड इंस्पेक्टर स्टोर में से पूछे गए क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं। इनमें पहला क्वेश्चन है, किसने स्थानीय स्वशासन को प्रारंभ किया? लॉर्ड रिपन ने, जो नजर था, उन्होंने स्थानीय स्वशासन की प्रारंभ किया था। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चालुक्य की राजधानी थी, चालुक्य की राजधानी बादामी थी। ये क्वेश्चन बहुत कम पूछे गए हैं, लेकिन ये पूछा हुआ क्वेश्चन है स्टोर के एग्जाम में और हमने डाला हुआ भी, हमने कोई एग्जाम क्वेश्चन नहीं छोड़ा। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, मराठा और अहमद शाह अब्दाली के साथ कौन सा युद्ध लड़ा गया था? मराठा और अहमद शाह अब्दाली के साथ पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया था, जिसमें अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी और ये युद्ध सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में लड़ा गया था। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन में चलते हैं। स्वतंत्रता के बाद पहले गवर्नर जनरल थे, स्वतंत्रता के बाद पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। और इसी के साथ क्वेश्चन ये भी था कि भाई स्वतंत्रता के बाद पहले भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? वो थे चक्रवर्ती राजागोपालचारी। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंदा बहादुर ने किस गुरु के कहने पर संन्यास छोड़कर युद्ध किया था? बंदा बहादुर ने गुरु गोविंद के कहने पर संन्यास छोड़कर युद्ध किया था मुगलों के साथ और अंग्रेज़ों के साथ। उसके बाद ये हमारी सभी क्वेश्चन इन सभी एग्जाम्स में जो भी वेरियस हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में भारतीय इतिहास से पूछे गए हैं, वे सभी क्वेश्चन हमने पूरे कर दिए हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करें, और ताकि हमें और भी प्रेरणा मिले कि हम और वीडियोस भी बनाते रहें आगे के लिए। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।